Hello guys welcome back to the channel. और यार यहाँ पर आज अपन फिर से खेलने वाले हैं अपना estate agent simulator. एंड यार यहाँ पर मैंने दो तीन दिन निकाले हैं बीच में ताकि अपने पास में थोड़ा सा पैसा रेंट का इकट्ठा हो जाए, तो अपन यहाँ पर एक और न्यू जो घर है वो बाय कर सके एंड उसे किराए पर दे सके और यहाँ पर और भी पैसा कमा सके। तो यार यहाँ पर अपने पास में आप देख सकते हो कि दो या तीन दिन के लगभग उन्नीस हज़ार डॉलर हो चुके हैं एंड आज का भी और यहाँ पर रेंट अपने को मिलेगा तो लगभग I think पच्चीस से एक हज़ार हो जाएंगे। तो यार I hope कि इतने में अपने को एक मकान मिल जाए, वरना दिक्कत हो जाएगी, वरना फिर अपने को और रुकना पड़ेगा। चलो ठीक है, तो अपन ने इससे पैसा ले लिया। आप देख सकते हो पच्चीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस डॉलर यहाँ पर हो चुके हैं। तो अभी के लिए फटाफट भाई ढूंढते हैं दूसरा मकान एंड उसे भी यहाँ पर अपन ले लेंगे और बाद में रेंट पर डाल देंगे। तो ये वाला तो I think rent पर अवेलेबल है नहीं एंड मेरे को दूसरी जगह देखना पड़ेगा भाई। होती कोशिश तो मैं सारे आसपास ही देखूंगा ताकि अपने को रेंट कलेक्ट करने में दिक्कत ना आए। Uh, बाकी धीरे धीरे जब बहुत सारे हो जाएंगे तो भाई वो दूर दूर भी रहेंगे, बट कोई इशू वाली बात नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो सोलह हज़ार में ये बंदा दे रहा है अपने को एक महीने के लिए। तो यार बुरा नहीं है सोलह हज़ार में तो मेरे ख्याल से। अगर इसका एवरेज प्राइस दो हज़ार भी पकड़ के चले तो भी यार अपनी जो कॉस्ट है वो तो I think आठ दिन में ही निकल आएगी ना। तो I think लेने में बेनिफिट है, बट मैं स्टिल थोड़ा सा पैसा यहाँ पर कम करवाऊंगा भाई, क्योंकि यार अपन इंडियन है ना, तो बार्गेनिंग तो अपना हक है ना भाई। क्योंकि अगर अपन ने बार्गेनिंग नहीं की तो भाई कोई इज्जत नहीं है अपने घर में, ठीक है ना। तो भाई मैं यहाँ पर इसको बारह हज़ार का ऑफर दूंगा, तो देखते भाई बारह हज़ार में अगर ये मानता है तो ठीक है, वरना थोड़ा सा अपन हाई कर देंगे। तो भाई बंदे ने एक्सेप्ट कर लिया है अपना ऑफर एंड तेरह हज़ार में ये घर फाइनली अपना यहाँ पर हो चुका है पूरे एक महीने के लिए। तो अपन को यहाँ पर जल्दी से इसको साफ़ करना है और फटाफट से इसको रेंट पे लगाना पड़ेगा ताकि अपना यहाँ पर you know पैसा वो आता रहे और जितने दिन अपन यहाँ पर वेस्ट करेंगे ना इसको रेंट पे डालने में, उतना ही अपना पैसे का नुकसान होगा। तो चलो भाई मैं यहाँ पर जल्दी से इसको साफ़ करना शुरू करता हूँ। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो ये है वो मकान एंड वन मिनट में चेक करो, ये तीस दिन के लिए है ना पूरे। हाँ गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ये इकतीस दिन के लिए अपने पास में है। तो अपन इजीली भाई अपना सारा पैसा रिकवर कर लेंगे एंड ढेर सारा प्रॉफिट यहाँ पर कमा लेंगे। तो चलो ठीक है भाई, जल्दी से मैं यहाँ पर साफ सफाई शुरू करता हूँ। आप देख सकते हो यार काफ़ी ज़्यादा गंदगी यहाँ पर हो रखी है। एंड इस बार मैं सोच रहा हूँ कि अपने पास जो फर्नीचर था ना, जो कि लास्ट टाइम अपन ने ऑक्शन में जीता था, वो वाला फर्नीचर भी अपन यहाँ पर जमा देंगे इस घर में ला करके, ताकि इसकी जो वैल्यू है वो यहाँ पर और भी ज़्यादा बढ़ जाए। बाकी यार ये मेरे को दीवार भी साफ़ करनी पड़ेगी भाई, काफ़ी ज़्यादा गंदी कर रखी है इन लोगों ने। चलो ठीक है, एंड मेरे ख्याल से अपन पेंट वगैरह भी कर सकते हैं, बट हाल फिलहाल मैं इतना खर्चा नहीं करना चाहता हूँ इस पर, क्योंकि यार I don't know इसकी वैल्यू यहाँ पर कितनी बढ़ेगी एंड यार ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाएंगे मेरे ख्याल से। तो अभी के लिए तो मैं पेंट वेंट का झंझट यहाँ पर नहीं रखूँगा, मैं भी अपन बाद में ट्राई करेंगे पेंट करके कि भाई कितना पैसा अपने को यहाँ पर मिल सकता है एक घर से। बाकी नीचे तो साफ़ हो चुका है, यहाँ आप देख सकते हो कि थोड़ा बहुत ट्रेश है जिसे मैं यहाँ पर हटा लेता हूँ। ठीक है। और भाई ओके यहाँ पर कीड़े भी हैं तो इनको भी हटाना पड़ेगा अपने को।
तो मेरे पास में ये है स्प्रे, और भाई सारे कीड़े यहाँ पर गायब हो चुके हैं। एंड I don't know अब ये दो परसेंट गंदगी कहाँ है, मुझे समझ में नहीं आ रहा भाई। पूरा घर तो साफ़ ही है ये, यार एकदम साफ दिख रहा है ये तो। I don't know कहाँ है गंदगी भाई। तो गाइस वहाँ पर मैंने काफ़ी ज़्यादा ढूंढा पर मेरे को कोई भी गंदगी नहीं मिली है। तो मैं यहाँ पर आ चुका हूँ अपने घर पर एंड मैं सोच रहा हूँ कि अपने पास जो फर्नीचर है वो जल्दी से अपन ले जाते हैं अपने नए वाले घर पर। एंड फर्नीचर वैसे देखा जाए तो मैंने पहले से I think इस पर डाल रखा था ना, तो दिक्कत नहीं आएगी। एंड अपने को मेरे ख्याल से यहीं कहीं जाना था ना, शॉर्ट डिच के आसपास, जो भी नाम है इसका। तो चलो भाई गाड़ी चलाना में सही बताऊँ तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है इसमें। I don't know अगर अपन इसमें कैमरा एंगल चेंज कर सकते हैं या नहीं, आ, मेरे को देखना पड़ेगा एक बार भाई। क्या अपन कर सकते हैं सी से? ओ भाई चलो ठीक है यार। वैसे मुझे अंदर का व्यू चाहिए था बट ठीक है, अंदर का I think इसमें व्यू है नहीं, तो ठीक है भाई अपन थर्ड पर्सन वाला ही ठीक है अपने लिए, ये ज़्यादा बेटर लग रहा है बाकी सारे एंगल से। तो फटाफट से भाई लेकर चलते हैं इसको एंड अपना जो फर्नीचर है वहाँ पर सेट कर देते हैं। एंड वैसे तो मेरे पास में ज़्यादा फर्नीचर है नहीं मेरे ख्याल से, बट ठीक है ना यार, थोड़ी बहुत वैल्यू भी बढ़ती है इस फर्नीचर से, तो भाई अपना काम तो आएगा ना। बाकी यार घर पर ही पड़ा पड़ा मतलब क्या ही फ़ायदा दे रहा है अपने को वो। एंड यहाँ पर जहाँ तक मुझे पता है गाइस, I think sixteen number था ना वो जो अपन ने बाई किया था, I think sixteen number ही था वो। तो भाई ये रहा अपना सिक्सटीन नंबर एंड मकान खुला हुआ इसका मतलब यही था भाई। तो फटाफट से मैं गाड़ी से उतरता हूँ एंड जल्दी से अपन ये सारा फर्नीचर जमा देंगे भाई। तो इसे मैं उतारूँ कहाँ से? अच्छा यहाँ से कर सकते हैं अपन। तो चलो भाई ठीक है, अभी जल्दी से अपन सामान इसमें रखना शुरू करते हैं एंड देखते हैं भाई इसकी वैल्यू कितनी अपन बढ़ा सकते हैं। तो अभी के लिए भाई तेईस सौ है इसकी। तो गाइस यहाँ पर अपना ज़्यादातर फर्नीचर मैंने जमा दिया है एंड अभी आप देख सकते हो भाई जो वैल्यू तेईस सौ थी वो यहाँ पर तीन हज़ार से ज़्यादा हो चुकी है, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। एंड अभी अपन इसको यहाँ पर महंगे में रेंट पर दे पाएंगे। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो भाई मैंने सारा सामान नहीं जमाया, वैसे भी ज़्यादा था नहीं। एंड अपने पास में बॉक्स में एक ओवन बचा हुआ है अभी हाल फिलहाल के लिए। वन मिनट यार, इसको तो हटाऊँ मैं। तो अपने पास में एक ओवन बचा हुआ है अभी के लिए, जिसे मैंने नहीं रखा है क्योंकि यार इसमें किचन विचन मुझे ऐसा कुछ दिखा नहीं जहाँ मैं रख सकूँ। बाकी एक बार मैं सोच रहा हूँ वापस गंदगी देख लेता हूँ यार, क्योंकि यहाँ पर डर्टीनेस बता तो रखा है, I don't know वो है कहाँ पे। मेरे ख्याल से मेरे को पेंट तो नहीं करना है कहीं पे। नहीं यार पेंट के लिए तो पैसे लगेंगे अपने सौ डॉलर भाई। वैसे देखा जाए तो सौ डॉलर उतने ज़्यादा भी नहीं है, आ, कर सकते हैं अपन। क्या पता यार पेंट करने से इसकी ये दो परसेंट डर्टीनेस चली जाए, I have no idea. और मैं श्योर नहीं हूँ यार, दिखा भी तो नहीं रहा ना यार कहीं पे।
ओके भाई ये अचानक कहाँ से आ गई डर्टीनेस, पहले तो नहीं थी। चलो ठीक है यार, तो मेरे ख्याल से पहले दिखाई नहीं दे रही थी, कुछ बग वगैरह था इसमें। बट फाइनली अपना घर यहाँ पर पूरा क्लीन हो चुका है, जीरो परसेंट यहाँ पर डर्टीनेस है। एंड भाई इसकी वैल्यू है तीन हज़ार उनपचास डॉलर। तो I think मैं इसको ईजीली भाई थर्टी फाइव हंड्रेड तक रेंट कर पाऊँगा डेली का। तो यार ये तो अच्छा खासा प्रॉफिट अपन कमा लेंगे भाई, सीरियसली। I think अपन अपना सिक्सटीन थाउजेंड कब तक रिकवर कर लेंगे, I mean thirteen thousand. तो भाई अपन पाँच दिन में, लगभग पाँच दिन में अपन अपना पंद्रह हज़ार रुपये आराम से निकाल लेंगे इस मकान से, अगर अपन तीन हज़ार रुपये इसकी प्राइस रखते हैं तो। तो यार ये तो काफ़ी अच्छा सौदा है भाई, काश रियल लाइफ रियल लाइफ में भी ऐसा होता ना तो मज़ा आ जाता भाई, बट क्या करें ऐसा नहीं कर सकते हैं। बाकी हाल फिलहाल मैं यहाँ पर कुछ फ़ोटोज़ वगैरह ले रहा हूँ भाई, ताकि अपन इन फ़ोटोज़ को वहाँ पर डाल सके एंड मैं भी इससे कस्टमर यहाँ पर ज़्यादा आते होंगे, I have no idea. तो एक बार मैं ये गेट खोलता हूँ एंड अंदर से भी एक फ़ोटो तो ले लेते हैं भाई। तो चलो भाई जल्दी से मैं निकालता हूँ अपना वेबकैम वापस, आई मीन टैबलेट वापस। एंड मैं इधर से लूँ, हाँ गाइस इधर से ले लेते हैं एंड एक इधर से ले लेते हैं। I have no idea अपन कितनी फ़ोटोज़ यहाँ पर रख सकते हैं, बाकी मैंने पाँच छः फ़ोटो यहाँ पर ले ली है। तो चलो अपन इसको यहीं से डाल देते हैं भाई रेंट पर, मेरे ख्याल से यहीं से अपन डाल सकते हैं। तो एक मैं डालूँगा, एक ये वाले डाल दूँगा एंड एक I think ये वाले डाल दूँगा। तो I think तीन ही अपन डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं डाल सकते अपन। चलो ठीक है। एंड अब रही बात प्राइस की, तो प्राइस मैं सोच रहा हूँ इस थर्टी फाइव हंड्रेड सही रहेगा। यार बहुत ज़्यादा है ये तो, एक्सपेंसिव बता रहा है। तो let me check भाई, बत्तीस सौ, बत्तीस सौ भी थोड़ा सा एक्सपेंसिव है मेरे ख्याल से यार। तीन हज़ार ही I think सही रहेगा इसका, एकदम परफेक्ट रहेगा तीन हज़ार। ठीक है, जैसा मैंने पहले भी सोचा था। तो आराम से अपने यार चार पाँच दिन में पूरी कॉस्ट रिकवर हो जाएगी एंड बाद में जितना ही पैसा आएगा ना वो भाई ऊपर का ही है। चलो ठीक है, तो फटाफट से अपन गाड़ी लेकर निकलते हैं वापस अपने घर पर। एंड आप देख सकते हो भाई रात भी यहाँ पर हो चुकी है काफ़ी ज़्यादा, तो अपन को सोना पड़ेगा। तो चलते हैं जल्दी से घर पर एंड सो जाते हैं भाई। तो गाइस अपन आ चुके हैं अपने घर पर एंड मैंने देखा था यार अपन ये गराज भी यहाँ पर ओपन कर सकते हैं रिमोट से, आप देख सकते हो। Storage in garage, you can store your things in the storage room in your garage. Okay guys, तो अपन गराज में अपनी गाड़ी तो मेरे ख्याल से खड़ी कर सकते हैं, इसके अलावा अपन अपना सामान भी स्टोर कर सकते हैं, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है, ये मुझे पता नहीं था। आप देख सकते हो भाई ये है इसकी की, काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है भाई ये। <laughs> नाइस नाइस नाइस। चलो ठीक है भाई, तो अभी के लिए अपन चलते हैं अपने घर पर एंड गाड़ी वगैरह अपन बाहर ही रहने देते हैं, वैसे भी कौन ले जाएगा भाई। एंड चल के जल्दी से सो जाते हैं और कल यहाँ पर मैं कुछ और मकान देखूंगा बाय करने के लिए।
हेलो मैडम, क्या हालचाल आपके, क्या कर रहे हो? I am going to watch a movie. अच्छा अच्छा अच्छा, I want to be, ठीक है भाई एक बार मैडम से बात करते हैं थोड़ा रोमांस वोमांस के लिए। एनर्जी नहीं है भाई। भाई ये बंदी कतई अनरोमांटिक है, मैं बता रहा हूँ, कोई मतलब नहीं भाई। इस आदमी की ज़िंदगी झंड है। <laughs> मतलब एक तो अपन ने इसके लिए इतनी अच्छी वाइफ चूज़ करी ना, फिर भी कोई सेंस नहीं बन रहा भाई। And I have no idea भाई इसके साथ इसके रिश्ते अच्छे कैसे होंगे, आ, मुझे ये भी नहीं समझ में आ रहा है। चलो भाई बाद में देखेंगे यार जो भी होगा। हाल फिलहाल के लिए तो फटाफट अपन चलते हैं एंड uh, कुछ और मकान अपने को यहाँ पर देखने पड़ेंगे। Today the race is open, ये तो मेरे ख्याल से हॉर्स हॉर्स वाली रेस ही होगी ना, या कार की है, I have no idea. छोड़ो जो भी है, हाल फिलहाल के लिए एक नई कार आई है डीलरशिप पे, जो कि अपन ऑफकोर्स ही बात है भाई देखेंगे। एंड यार वैसे देखा जाए तो मुझे वो फोर्ड वाली गाड़ी ज़्यादा पसंद है, तो I hope कि वो कहीं रिप्लेस ना हो जाए भाई। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक कस्टमर भी आ चुका है अपने आ, मकान के लिए, तो बात करते हैं भाई। ठीक है, I am in a bit of hurry, काफ़ी जल्दी में बंदा। तो भाई ये बंदा बाईस दिन के लिए लेना चाहता है, दे दे क्या बाईस दिन के लिए? बाकी यार आठ दिन का क्या होगा फिर, मेरे ख्याल से दे देते हैं। वैसे भी यार पैसे हैं कम अपने पास में, एंड एक दिन का पैसा भी एक्स्ट्रा आ रहा है तो ठीक है ना यार, क्या दिक्कत है। फिर जब ज़्यादा पैसा हो जाएगा तो फिर अपन उन्हीं को देंगे जो कि पूरा का पूरे वन मंथ के लिए रहेंगे। बाकी यहाँ पर कुछ कचरा भी हो चुका है, तो कचरा भी अपने को साफ़ करना पड़ेगा। एंड मेरे ख्याल से अगर अपन इनको गलत बॉक्स में डालते हैं तो शायद उस अपना पैसा कटेगा, I have no idea, क्योंकि यार मिलता तो है सही बॉक्स में डालने का, बाकी कटने का मेरे को आइडिया नहीं है। खैर साफ़ सफाई यहाँ पर हो चुकी है, तो फटाफट से अपने को चलना है अपने आ, पैसा लेने रेंट का। एंड उसके बाद में मैं सोच रहा हूँ अपन कार डीलरशिप पर अपनी जो नई गाड़ी आई है वो भी चेकआउट कर लेंगे। वैसे देखा जाए तो अभी अपन ले नहीं सकते हैं, बट भाई जल्दी जल्दी मेरे को एक गाड़ी लेनी है। मेरे को फोर्ड वाली गाड़ी चाहिए भाई, उसमें अपन सामान रख भी सकते हैं एंड दिखने में भी भाई कतई ओपी लगती है वो, मतलब लेके निकल जाओ ना कहीं तो भाई मज़ा आता है, फील आती है भाई कोई बड़ी गाड़ी चला रहे हैं अपन। चलो ठीक है, भैया जी के पास आ चुके हैं। वैसे अंकल जी है ये, भैया जी नहीं है। जेफरी हाय, तो भैया हमारा रेंट दो आप। चलो ठीक है, बंदे ने रेंट दे दिया है अट्ठारह हज़ार रुपये। एंड यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ एक और मकान अपन देख लेते हैं भाई, तो मज़ा आ जाएगा। तीन मकान से रेंट आएगा अपने पास में। यहाँ पर आप देख सकते हो ये भी रेंट पे मिल रहा है अभी के लिए। चलो ठीक है, तो बात करते हैं बंदे से। भाई ये साढ़े सत्रह हज़ार रुपये मांग रहा है, ठीक है। आ, ये भी I think एक महीने के लिए ही देगा अपने को, कोई इशू वाली बात नहीं है। बस थोड़ा सा मेरे को बार्गेन यहाँ पर करना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट वाली डील जो थी ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी अपनी, एंड ये थोड़े ज़्यादा मांग रहा है, तो मेरे ख्याल से मैं पंद्रह का ऑफर इसको दे सकता हूँ। भाई पंद्रह में नहीं मान रहा है ये, भाई पूरे लेगा क्या तू? ये तो गलत सीन है यार, फिर मेरे को लेना ही नहीं, रहने दे फिर। चलो सोलह ट्राई कर लेते हैं एक बार, इसमें नहीं माना तो मैं नहीं लूँगा भाई। सोलह में मान गया, बहुत बढ़िया बात है भाई। एंड अपने पास सिर्फ दो हज़ार बचे हैं। चलो ठीक, कोई नहीं यार, पैसे तो आते रहेंगे, पैसा कोई भी इशू यहाँ पर नहीं है भाई। दो तीन दिन में अपने पास में वापस I think तीस एक हज़ार के समथिंग हो जाएंगे। तो गाइस मैंने इसको साफ़ सफाई तो कर दी है एंड अभी जल्दी से मैं इसको रेंट पर डाल देता हूँ। मैंने कुछ फ़ोटोज़ वगैरह भी ले ली थी इसकी, काफ़ी अच्छा लग रहा है भाई ये। एंड इसकी मैं प्राइस देखता हूँ भाई कितनी डाल सकते हैं अपन। भाई पच्चीस सौ एक्सपेंसिव है, हद है यार। बाईस सौ I think यार, बाईस सौ डालते हैं अपन, ठीक रहेगा। एंड अभी फटाफट अपन चलते हैं अपनी कार डीलरशिप पर नई वाली गाड़ी देखने की भाई आ, कौन सी आई है, कैसी आई है। एंड बंदा आ गया भाई रेंट के लिए इतनी जल्दी। एंड भाई ये चीज़ मैंने नहीं देखी यार, अपना हाउस यहाँ पर मिनीचर में दिखाता है भाई, काफ़ी बढ़िया चीज़ है ये। चलो ठीक है, बंदे को अपन रेंट पर दे देते हैं, बट यार इसको सिर्फ सात दिन के लिए चाहिए। तो यार सात दिन में तो I don't know मैं इसको दूँ या नहीं दूँ, सात दिन तो कम हो जाएगा ना यार। Guys I am not sure क्या सीन है। बाकी ये मकान भी मेरे ख्याल से हाँ एक महीने के लिए अपने पास में सात दिन के लिए देंगे इसको, तो यार सात दिन में तुमने कॉस्ट भी रिकवर नहीं होगी। हालांकि देखा जाए अपन वापस कोई बंदा यहाँ पर रेंट पर दे सकते हैं दूसरे बंदे को। चलो ठीक है मैं कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे भी अभी पैसा कम है तो यार ज़्यादा फिर वेट करेंगे, बंदा आए नहीं आवे, है कि नहीं। तो अभी रहना तो अभी मैंने इसको दे दिया है रेंट पर, कोई इशू नहीं है। कल से अपने पास में तो भाई तीन तीन मकानों के यहाँ पर रेंट आएंगे, तो देखते भाई टोटल टोटल कितना रेंट अपने पास में यहाँ पर आता है। बाकी भाई गाड़ी I think ये वाली नहीं आई है एक तो, ठीक है भाई ये I don't know कौन से गाड़ी है, पर लग ठीक ठाक ही रही है मुझे, थोड़ा क्लासिक लुक है इसका, डोज टाइप का। एंड भाई ये है ओल्ड बॉय नाइन्टी सेवन, ये कैसा नाम हुआ बे, I don't know. And भाई ये I think B M W भी नहीं आई है ना, ये मेरे ख्याल से पहले नहीं थी यार। हाँ गाइज ये पहले नहीं थी भाई, इसके ढाई लाख डॉलर हैं भाई। सबसे अच्छी बात है कि अपनी फोर्ड वाली गाड़ी भी, भी यही है। एंड ये मैं बाय करके रहूँगा भाई किसी भी हालत में, जल्दी से जल्दी। वैसे हाल फिलहाल तो भाई इसका दस परसेंट पैसा है मेरे पास में, तो घंटा में बाय करूँगा, बट चलो ठीक है यार कर लेंगे, कोई इशू वाली बात यहाँ पर नहीं है। तो चलो यार जल्दी से सो जाते हैं एंड कल अपन रेंट कलेक्ट करेंगे भाई।
The next day.
तो गाइस गुड मॉर्निंग एंड मैं आ चुका हूँ अपने अगले दिन पर अपना रेंट कलेक्ट करने। तो I think एक तो तेरह नंबर था। हेलो भैया जी हमारा रेंट दे दो हमको बाईस सौ डॉलर। चलो ठीक है, बंदे ने भाई बाईस सौ डॉलर दिए हैं और ठीक है तो अंकल जी से भी ले लेते हैं। एंड यार ये तीनों मकान पास पास में, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है, अपने को भाई ज़्यादा घूमना नहीं पड़ेगा। एंड भाई यहाँ से आएगा अपने पास में छः हज़ार रुपये। ये अंकल काफ़ी बढ़िया रेंट दे रहे हैं यार, कुछ भी बोलो। ठीक है तो अभी अपने को मेरे ख्याल से आठ हज़ार रेंट मिला है दोनों का मिला करके।
ठीक है। एंड, uh, ये वाला अपने को ख़रीदना पड़ेगा आई थिंक। तो चलो भाई इस बंदे से भी रेंट अपन ले लेते हैं जल्दी से। एंड यार ये बंदा सिर्फ सात दिन के लिए है, तो ये सीन थोड़ा सा मुझे ख़राब लग रहा है, बट चलो ठीक है जो भी है। तो बंदे से तीन हज़ार अपन ले लेंगे भाई। टोटल अपना ग्यारह हज़ार डेली का रेंट आ रहा है हाल फिलहाल के लिए, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया वैल्यू है भाई मेरे हिसाब से। तो ग्यारह हज़ार भाई अच्छी चीज़ है, अपन दो से तीन दिन में तो गाड़ी भी उठा लेंगे भाई। चलो ठीक है, तो अपन अभी के लिए चलते हैं। एंड एक और यहाँ पर नई गाड़ी आ गई क्या डीलरशिप में? हैं, I have no idea guys, मेरे ख्याल से एक और गाड़ी नहीं आई है, तो वो अपन चेकआउट कर लेंगे। पर उससे पहले मेरे को यहाँ पर अपग्रेड करना पड़ेगा अपना ऑफिस। तो चलो जल्दी से अपना ऑफिस थोड़ा बहुत अपग्रेड कर लेते हैं एंड लास्ट में अपन चेक कर लेंगे अपनी जो नई गाड़ी आई है वो। तो ठीक है भाई, अपन चलते हैं अपने ऑफिस डिज़ाइन में। एंड सबसे पहले मैं एक्सटीरियर से शुरू करूँगा भाई, क्योंकि बाहर से अच्छा लगना चाहिए, अंदर अपन बाद में कर देंगे, कोई इशू नहीं है। तो भाई साइन बोर्ड यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ ये रखें, ये रखें, आ, ये वाला भी ठीक है भाई यार, उतना अच्छा तो नहीं लग रहा है ये। आ, फिर है ये भाई ये वाला, ये तो यार कतई बेकार सा लग रहा है, ये फिर ठीक है। एंड ये वाला भाई मेरे को सबसे बेटर लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा मैच भी हो रहा है भाई अपने ऑफिस के साथ में। तो भाई हज़ार डॉलर में मैंने ये वाला बाय कर लिया है साइन बोर्ड, जो कि कतई ओपी लग रहा है। बाकी फर्नीचर्स अपन चेक कर लेते भाई अपने ऑफिस के बाहर के। तो भाई यहाँ तो फूल आएंगे, ये थोड़ा सा बेटर है। फिर ये वाला भी थोड़ा सा अच्छा है गाइस, क्योंकि आप देख सकते हो गाइस इसमें थोड़ी सी ज़्यादा चीज़ें अपने को देखने को मिल जाती है। एंड इसके बाद जब अपन पूरा करेंगे तो भाई फुल अपग्रेड ही करेंगे। तो मेरे ख्याल से मैं सत्रह सौ डॉलर का कर लेता हूँ, एक बार ही लगने, वैसे भी काफ़ी बढ़िया भी लग रहा है ये। एंड अभी वॉल्स का टेक्सचर भी मैं यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ जल्दी से। तो भाई नो डाउट ये ब्लू वाला काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो मैं ये रखूँगा। एंड अभी ग्राउंड की बारी है, तो भाई ग्राउंड ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, तो मैं ये वाला ट्राई करता हूँ एक बार। ये वाला भी अच्छा लग रहा है मेरे को, थोड़ा साइनी है बट यार काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है। एंड अभी के लिए अपन अपना नाम भी यहाँ पर चेंज कर लेंगे भाई, नाम अभी तक अपन ने चेंज नहीं किया है। तो गाइस नाम यहाँ पर मैंने चेंज कर लिया है एंड इसका कलर रखा भाई रेड, क्योंकि और कोई कलर यहाँ पर उतना ज़्यादा अच्छा लग नहीं रहा था। तो फटाफट चलते हैं भाई एंड यहाँ पर अपन लाइटें चालू कर सकते हैं। वाह यार, ये मुझे नहीं पता था। चलो ठीक है, तो अपन ने अपना ऑफिस तो अपग्रेड कर दिया है भाई कि जल्दी से जल्दी अपने को एक वर्कर भी यहाँ पर हायर करना पड़ेगा। बट उससे पहले भाई मैं यहाँ पर गाड़ी बाय करूँगा, क्योंकि उसकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत लग रही है। एंड अगर अपन ने बाय नहीं की तो भाई मेरी फेवरेट गाड़ी यहाँ पर चली जाएगी, जिसका मुझे ज़्यादा दुख होगा। तो चलो ठीक है भाई, काफ़ी मस्त लग रहा है यार अपना ऑफिस, शानदार यार, जच गया भाई। आप लोगों को नया ऑफिस कैसा लगा मुझे कमेंट्स में जरूर से बता देना। तो ठीक है, यही था आज के लिए। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो मेक श्योर इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और साथ ही पास वाला बेल आइकन को भी यहाँ पर दबा देना, ताकि मेरे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो ठीक है गाइस, मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट एंड सायोनारा।